हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का class for study by Sunil sir के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर। आज हम यहाँ पर साइंस के कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को देखने वाले हैं जो एज इट इज़ आपके एमपी फॉरेस्ट के एग्ज़ाम में छपने वाले हैं। जो अभी एमपी फॉरेस्ट का एग्ज़ाम 22 मई से होने वाला है, आपको निश्चित तौर पर यहाँ से हर शिफ्ट में प्रश्न मिलने वाले हैं। एमपी फॉरेस्ट के लिए हम आज ये वाली जो सीरीज़ है इसको स्टार्ट करने वाले हैं एमपी फॉरेस्ट जेल प्रहरी के लिए। साइंस का ये आज हमारा सेट नंबर वन होगा एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का, इनसे बाहर नहीं आएगा, यकीन मानिए। अगर आप पूरी शिद्दत के साथ पढ़ते हैं इनको तो आपको इन्हीं में से क्वेश्चंस मिलेंगे आपके एग्जामिनेशन में। ये लाइन वैसे ही नहीं लिख दी गई है, ये जो लिखा है इनसे बाहर नहीं आएगा, ये लाइन वैसे ही नहीं लिख दी गई है, है ना। चलिए, अगर आपने class for study by Sunil sir के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के लिए। अगर आपने जीके की ये वाली वीडियो नहीं देखे हैं, जीके के टेन धमाकेदार क्वेश्चंस, तो आप इसे देख लीजिएगा, आपको class for study by Sunil sir के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। साथ में इंग्लिश के भी बहुत शानदार लेक्चर्स डले हुए हैं, आप उनको भी देख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आते हैं हम अपने। थियोलॉजी में अध्ययन किया जाता है, सभी बताएंगे थियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन ए है आहार व पोषण का, ऑप्शन बी है शरीर के रचनात्मक संगठन का, ऑप्शन सी है विभिन्न धर्मों के तुलनात्मक अध्ययन का, एंड ऑप्शन डी है झीलों का। तो मैं आपको बता दूं जो झीलों का अध्ययन है उसे हम लिम्नोलॉजी, झीलों के अध्ययन को हम लिम्नोलॉजी कहते हैं। और इसका जो करेक्ट आंसर है कि थियोलॉजी में अध्ययन किया जाता है तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, विभिन्न धर्मों के तुलनात्मक अध्ययन का option number C is correct. Next question देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज लिखी हूँ लिखी हूँ जो कि आपके एमपी फॉरेस्ट में यहीं से आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो आप एक बार इनको पढ़ लीजिए। देखिए, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन कहलाता है, सेरिकल्चर रेशम कीट पालन कहलाता है, फ्लोरिकल्चर फूलों की खेती कहलाती है, ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन कहलाता है, साइटोलॉजी कोशिका का अध्ययन कहलाता है, पैली ये हाँ पैलियोन्टोलॉजी जीवाश्म का अध्ययन कहलाता है, और पेडोलॉजी मिट्टी यानी मृदा का अध्ययन कहलाता है। ये जो ये जो सीरीज है बहुत इंपॉर्टेंट चलने वाली है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे ब्रेन शुगर कहा जाता है? निम्न में से किसे ब्रेन शुगर कहा जाता है? आई थिंक आपने ये वाला क्वेश्चन इससे पहले नहीं पढ़ा होगा। निम्न में से किसे ब्रेन शुगर कहा जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है गैलेक्टोज, ठीक है।
गैलेक्टोज को ब्रेन शुगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे टेबल शुगर कहा जाता है? निम्न में से किसे टेबल शुगर कहा जाता है? ऑप्शन ए है ग्लूकोज, ऑप्शन बी है फ्रक्टोज, ऑप्शन सी है सुक्रोज, ऑप्शन डी है गैलेक्टोज। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है टेबल शुगर को हम सुक्रोज के नाम से जानते हैं। टेबल शुगर को हम सुक्रोज के नाम से जानते हैं। ये देखिए फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन होना चाहिए, है ना। चलिए देखिए, ये देखिए फिफ्थ क्वेश्चन, निम्न में से किसे ब्लड शुगर कहा जाता है? निम्न में से किसे ब्लड शुगर कहा जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ग्लूकोज। ग्लूकोज को ब्लड शुगर के नाम से जाना जाता है। ये देखिए, ये क्वेश्चन छूट गया था हमारा। निम्न में से किसे फ्रूट शुगर, निम्न में से किसे फ्रूट शुगर कहा जाता है? Option A glucose, option B fructose, option C sucrose, option D galactose. तो मैंने आपको पहले भी बता दी हूँ, एक बार हम इन्हीं के थ्रू जो अभी पढ़े हैं चार क्वेश्चंस उन्हीं को रिवीज कर, रिवाइजन कर लेते हैं, उनका रिवीजन कर लेते हैं। तो गैलेक्टोज जो है इसे ब्रेन शुगर कहते हैं, सुक्रोज जो है इसे टेबल शुगर कहते हैं, फ्रक्टोज जो है फासे फ्रूट फासे फ्रक्टोज। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है फ्रूट शुगर वो फ्रक्टोज को कहते हैं और ब्लड शुगर ग्लूकोज को कहते हैं। यहीं से आपका रिवीजन भी हो गया। चलो में यानी डायबिटीज़ के कितने प्रकार हैं? तो दो प्रकार हैं, चार प्रकार हैं, दो प्रकार हैं, चार प्रकार, ये सात, ये कर लीजिए एक, ठीक है, एक कर लीजिए इसको। तो मधुमेह के जो प्रकार है वो है दो। मधुमेह दो प्रकार की होती है। आइए किस तरीके से देखते हैं। मधुमेह जो है दो प्रकार की होती है। मधुमेह दो प्रकार यानी डायबिटीज़ जो है वो दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक होती है मेलिटस, एक हो, एक प्रकार होता है मेलिटस, एक होता है इंसीडियस, एक होता है मेलिटस, एक होता है इंसीडियस, ठीक है। चलिए सर्वाधिक सिक्स नंबर, सर्वाधिक प्रोटीन किस दाल में होता है? ऑप्शन ए है तुअर, ऑप्शन बी है मूंग, ऑप्शन सी है उड़द, ऑप्शन डी है सोयाबीन। सर्वाधिक प्रोटीन जो है वो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। सर्वाधिक प्रोटीन जो है वो सोयाबीन में होता है, ठीक है। सोयाबीन की जो दाल रहती है उसमें सर्वाधिक प्रोटीन होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किसे पा, निम्न में से कौन पाचन क्रिया में शामिल नहीं होता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन पाचन क्रिया में शामिल नहीं होता? इसका क्या लीवर है, क्या रेनिन है, या पेप्सिन है, या नन ऑफ दीज? तो निम्न में से जो है पाचन क्रिया में जो शामिल नहीं होता है वो लीवर, लीवर जो है पाचन क्रिया में शामिल नहीं होता और साइंस की भाषा में हम इसे हिपेट बोलते हैं। पेप्सिन जो है वो प्रोटीन का पाचन करता है और जो रेनिन है वो दूध का पाचन करता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो लीवर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओजोन परत अवस्थित है, ओजोन परत जो है वो अवस्थित है, इसका देखिए ऑप्शन देखिए, क्षोभ मंडल में, समताप मंडल में, क्षोभ सीमा मंडल में या क्षोभ सीमा में या प्रकाश मंडल में। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका क्वेश्चन ये है समताप मंडल में, ठीक है, समताप मंडल में ओजोन परत जो है वो समताप मंडल में स्थित है, अवस्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पृथ्वी तल से पले, एक मिनट कलर चेंज कर लेती हूँ। पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान है, पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान है, ठीक है। इसका इस ये जो है क्वेश्चन, इसका आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है, ये आपके लिए है, ठीक है, ये क्वेश्चंस का आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स में। भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा भोपाल गैस, भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनाइड, मिथाइल आइसोसाइनाइड, बहुत सही। अब वो जो क्वेश्चन है ये मैंने आपके लिए छोड़ी हूँ, आप इसका कमेंट में आंसर बताएंगे, ठीक है। चलिए आज की क्लास में इतना ही। अगर आपने ये वाली जो सीरीज़ है ये अगर नहीं देखे हैं तो आप इसे देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी बनी हुई है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस वाली सीरीज़ में, जो कि बहुत यूज़फुल होने वाली है आपके एमपी फॉरेस्ट में, ठीक है। एज it is आपको क्वेश्चंस यहाँ से मिलने वाले हैं, तो अभी सब्सक्राइब कीजिए class for study by Sunil sir के यूट्यूब चैनल को। अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम स्टूडेंट तक ये वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you for watching this video.